वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
आज के इस वाले सेशन को स्टार्ट करें इससे पहले कमेंट सेक्शन में जो पूछा गया है कई सारे सब्सक्राइबर्स के द्वारा कि वो ये चाहते हैं कि 780 पेजेस का जो पीडीएफ है ये पीडीएफ इनको मिल पाए, तो इसके लिए आपको सिंपली करना इतना सा है कि डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जो नंबर्स दिए हुए हैं उन फ़ोन नंबर्स पर आप कॉल करिए और study for civil services के वो नंबर हैं उन पर जाकर आप ये पीडीएफ डिमांड कर सकते हैं और सिर्फ वही लोग आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर सकते हैं। ये मेरे ऑथराइजेशन में नहीं है, इसके लिए आप सिर्फ कॉल करिए और कॉल करके वो आपको बता देंगे कि किस तरीके से आपको कितने फ़ीस में ये पीडीएफ अवेल कराया जाएगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं अब आज के अपने इस टॉपिक को, जो हमारा मेन टॉपिक है, जो सॉइल्स है यानी कि मृदाएँ, उसको हम लोग कवर अप कर रहे हैं इस समय। पहला जो सब टॉपिक रहेगा वो है आपका शुष्क मृदाएँ। हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए कि शुष्क मृदाओं का कलर कैसा होता है, तो कलर आपको याद रखना है कि लाल से लेकर किशमिश तक का, मतलब किशमिश का, किशमिश का जो कलर होता है उस तक का इसमें कलर वेरिएशन रहता है। दूसरी बात इसकी संरचना के बारे में कि संरचना कैसी होती है, तो बलुई, और अगर इसके नेचर की बात करें तो वो कैसा होता है, लवणीय। ये सारे पॉइंट याद रखने हैं। कुछ क्षेत्रों की जो मृदा होती है उसमें नमक की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, मतलब अगर उन मृदाओं के पानी को वाष्पीकृत करा जाए, इवेपोरेशन करा जाए, तो फाइनली आप उसके अंदर से नमक जो है उसको प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, शुष्क जलवायु, उच्च तापमान और तीव्र गति से वाष्पीकरण के कारण इन मृदाओं में नमी और ह्यूमस कम होते हैं। ये पॉइंट नोट डाउन करिएगा। जब आप माइक्रो नोट्स बना रहे हो तो माइक्रो नोट्स बनाते समय आप सिर्फ लिखिए शुष्क मृदाएं, फिर उसके बाद आप उसका एक पॉइंट बना सकते हैं रंग, और रंग के आगे सिंपल आप लिखिए लाल से लेकर किशमिश तक का। इसके बाद संरचना बना सकते हैं एक पॉइंट, एक आप उसकी प्रकृति बना सकते हैं। इस तरीके से क्या होगा, एकदम शॉर्ट में माइक्रो नोट्स आपके तैयार हो जाएंगे। एग्जामिनेशन के टाइम पर आप उनको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इनमें नाइट्रोजन अपर्याप्त और फास्फेट सामान्य मात्रा में होती है। नीचे की ओर चूने की मात्रा के बढ़ते जाने के कारण निचले संस्तरों में कंकड़ों की परतें पाई जाती हैं। तो ये पॉइंट यहाँ पर पूछा जा सकता है कि इसके अंदर कंकड़ पाए जाते हैं क्या नहीं, तो आपको याद रखना है कि बिल्कुल पाए जाते हैं, जो निचली लेयर्स होती हैं उसमें पाए जाते हैं। मृदा के तली संस्तर यानी कि जो सबसे नीचे वाले तली वाला जो लेयर है उसमें कंकड़ों की परत के बनने के कारण पानी का रिसाव सीमित हो जाता है। इसलिए सिंचाई किए जाने पर इन मृदाओं में पौधों की जो सतत वृद्धि है उसके लिए पर्याप्त नमी जो है वो बनी रहती है हमेशा।
ये मृदाएँ विशिष्ट शुष्क स्थलाकृति वाले पश्चिमी राजस्थान में अभिलाक्षणिक रूप से विकसित हुई हैं। कहाँ पर मतलब पाई जाती हैं ये आपको पूछा जा सकता है, तो पश्चिमी राजस्थान आपको याद रखना है। ये मृदाएँ अनुर्वर हैं, यानी कि इनमें जो है फर्टिलिटी बहुत कम है, क्योंकि इनमें ह्यूमस और जैव पदार्थ जो हैं वो ऑलमोस्ट नहीं पाए जाते, मतलब फिर आप कह सकते हैं कि बहुत कम पाए जाते हैं। सो ये सारे पॉइंट हैं आपके शुष्क मृदा से रिलेटेड। इसके बाद बात करते हैं अगला जो सब टॉपिक है जो कि आपका लवण मृदा। लवण मृदाओं की बात करें तो ये ऊसर मृदाएँ होती हैं या फिर इनको ऊसर मृदाएँ भी कहा जाता है। लवण मृदाओं में सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम इसका अनुपात अधिक होता है। ये पॉइंट याद रखिएगा कि सोडियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम, ठीक है, इसका जो अनुपात है वो अधिक होता है इसमें। अतः ये अनुर्वर होती हैं, यानी कि फर्टिलिटी इनकी ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है और इनमें किसी भी प्रकार की वनस्पति नहीं उगती। ऑब्वियसली बात है, जब फर्टिल फर्टाइल है ही नहीं ये सॉइल, तो इसमें वनस्पति उगने का तो सवाल ही नहीं उठता। मुख्य रूप से शुष्क जलवायु और ख़राब अपवाह के कारण इनमें लवणों की मात्रा बढ़ती जाती है। ये मृदाएँ शुष्क और अर्धशुष्क तथा जलक्रांत क्षेत्रों और अनुपों में पाई जाती हैं। इनकी संरचना बलुई से लेकर दुमटी तक होती है। इनमें नाइट्रोजन और चूने की कमी होती है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखें। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। लवण मृदाओं का अधिकतर प्रसार जो है वो पश्चिमी गुजरात, पूर्वी तट के डेल्टाओं और पश्चिमी बंगाल के सुंदरवन जो क्षेत्र है वहाँ पर पाया जाता है। कच्छ के रण में दक्षिण पश्चिम मानसून के साथ नमक के कण आते हैं जो एक पपड़ी के रूप में ऊपरी सतह पर जमा हो जाते हैं। डेल्टा प्रदेश में समुद्री जल के भर जाने के कारण लवण मृदाओं के विकास को बढ़ावा मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि अत्यधिक सिंचाई वाले गहन कृषि के क्षेत्रों में, विशेष रूप से हरित क्रांति वाले क्षेत्रों में उपजाऊ जलोढ़ मिट्टियाँ भी जो होती हैं वो आपकी कैसी होती हैं, लवणीय होती जाती हैं या फिर होती जा रही हैं। शुष्क जलवायु वाली दशाओं में अत्यधिक सिंचाई केशिका क्रिया को बढ़ावा देती है। इसके परिणामस्वरूप नमक ऊपर की ओर बढ़ता है और मृदा की सबसे ऊपरी परत में नमक जमा हो जाता है। इस प्रकार के क्षेत्रों में विशेष रूप से पंजाब, हरियाणा में मृदा की लवणता की समस्या से निपटने के लिए जिप्सम डालने की सलाह दी जाती है। तो ये एक पॉइंट याद रखिएगा कि लवणीय मृदा को फर्टाइल बनाने के लिए क्या यूज़ किया जाता है, जिप्सम। ये एग्जामिनेशन में पूछा गया भी है। इसके बाद अगले सब टॉपिक की बात करते हैं जो कि है आपका पीट में मृदाएँ। ये मृदाएँ भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता से युक्त उन क्षेत्रों में पाई जाती हैं जहां वनस्पति की वृद्धि अच्छी हो। अतः इन क्षेत्रों में मृत जैव पदार्थ बड़ी मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं, जो मृदा को ह्यूमस और पर्याप्त मात्रा में जैव तत्व प्रदान करते हैं। इन मृदाओं में जैव पदार्थों की मात्रा 40 से 50 फीसदी तक होती है। ये मृदाएँ सामान्यतः गाढ़े और काले रंग की होती हैं। अनेक स्थानों पर ये क्षारीय भी हैं और ये मृदाएँ अधिकतर बिहार के उत्तरी भाग, उत्तरांचल के दक्षिणी भाग और पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्रों, उड़ीसा और तमिलनाडु में पाई जाती हैं। इसके बाद अगली तरीके की जो मृदा है उसके बारे में देखते हैं और ये है आपकी वन मृदाएँ। इनके नाम से ही पता चल रहा है कि ये मृदाएँ जो है वो पर्याप्त वर्षा वाले उन क्षेत्रों में बनती हैं, मतलब उन क्षेत्रों में ये बनती है जहाँ पर पर्याप्त वर्षा मिलती है इन्हें। इन मृदाओं का निर्माण पर्वतीय पर्यावरण से होता है और इस पर्यावरण में परिवर्तन के अनुसार मृदाओं के गठन और संरचना में बदलाव आता रहता है। घाटियों में ये दुमटी और पांशु होती हैं और ऊपरी ढालों पर ये मोटे कणों वाली होती हैं। हिमालय के हिमाच्छादित क्षेत्रों में इन मृदाओं का अनाच्छादन होता रहता है और ये अम्लीय और कम ह्यूमस वाली होती हैं। निचली घाटियों में पाई जाने वाली ये मृदाएँ उर्वर होती हैं, यानी कि फर्टाइल होती हैं जब निचली घाटियों में जो मृदा बनती है।
इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं 8564880530, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा 9696066089 इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप 7523864455 इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
अभी तक जो हमने चर्चा करी है उससे एक बात तो क्लियर होती है कि मृदाओं की अगर हम बात कर रहे हैं, सॉइल्स की, तो उनका कंपोजिशन कैसा है, उनकी गुण और प्रकृति कैसी है, पौधों और वनस्पतियों के अंकुरण और वृद्धि के लिए ये मतलब काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। मृदाएं जीवित तंत्र हैं, यानी कि जैसे और प्राणी हैं वैसे ही इनका भी विकास होता है, ये भी डिग्रेड होती हैं और निम्नीकृत होती जाती हैं और डिस्ट्रॉय भी होती हैं। यदि समय पर उनका सही उपचार किया जाए तो इनमें सुधार भी होता है। मृदाएँ उस तंत्र के अन्य घटकों पर गहरा प्रभाव डालती हैं जिससे वे स्वयं या फिर जिसका वो स्वयं एक अंग होती हैं। तो ये सारी बात हो गई हमारी किसके बारे में, सॉइल्स के बारे में। इसके बाद ये वाली टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर देखिए। यहाँ पर बात हो रही है भारत की मृदाओं की। एक तरफ आपको मृदा दे रखी है, दूसरी तरफ उनसे रिलेटेड क्षेत्र, मुख्य फसलें कौन कौन सी होती हैं किस मृदा में और पोषकों की प्रचुरता। सबसे पहले बात करते हैं जलोढ़ मृदा। देश के तकरीबन तैंतालीस दशमलव चार परसेंट लैंड एरिया पर यही मृदा है जलोढ़ या फिर एलुवियल सॉइल। सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्रा का दोआब तथा समुद्रीय तटीय क्षेत्र, यहाँ पर ये सॉइल पाई जाती है। मेन फसलों की बात करें, धान, गेहूँ, गन्ना, आलू, तिलहन और दलहनी फसलें। पोटाश और चूने की इसके अंदर प्रचुरता होती है। इसको चाहें तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके बाद लाल मृदा की बात करें, अट्ठारह दशमलव छः परसेंट एरिया में ये पाई जाती हैं। तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिण पूर्वी महाराष्ट्र, उड़ीसा और मध्य प्रदेश का जो दक्षिण पूर्वी भाग है वहाँ पर ये मृदा है। मूंगफली, केला, तंबाकू, रागी, ज्वार, तीसी, कपास, गेहूँ, मक्का, ये सारी फसलें इसमें होती हैं और लौह तत्वों की इसमें प्रचुरता होती है। ब्लैक सॉइल की बात करें, तकरीबन पंद्रह दशमलव दो प्रतिशत लैंड एरिया पर यह है। महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु का जो लावा क्षेत्र है वहाँ पर ये पाई जाती हैं। कपास, सोयाबीन, चना, ज्वार, गेहूँ, ये मेन फसलें हैं जो इस सॉइल में, ब्लैक सॉइल में उपजती हैं। पोटाश, चूना, मैग्नीशियम की प्रचुरता इसमें होती है। लेटराइट सॉइल की बात करें, देश के तकरीबन तीन दशमलव सात परसेंट भूभाग पर यह फैली हुई है। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, असम, महाराष्ट्र, उड़ीसा के जो पर्वत पर्वतपदीय क्षेत्र है वहाँ पर ये पाई जाती है। चाय, कॉफ़ी, रबर, सिंकोना, काजू की इसके अंदर मतलब खेती करी जाती है। लोहा और एल्युमिनियम की प्रचुरता इसमें है। इसके बाद नेक्स्ट बात करें मरुस्थलीय मृदा, ये पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। बाजरा, ज्वार, मोटा अनाज, सरसों, जौ, ये सब मेन फसलें हैं जो इसके अंदर उपजती हैं। लवण और फास्फोरस की इसमें प्रचुरता रहती है। इसके बाद पर्वतीय मृदा की बात करें, कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक सेब, नाशपाती, आलू, ये इसकी मुख्य फसलें हैं और पोटाश और फास्फोरस की इसके अंदर प्रचुरता रहती है। ये फिर एक मैप यहाँ पर दिया हुआ है। बहरहाल इस मैप की कुछ खास ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सारे पॉइंट हम ऑलरेडी देख चुके हैं इसमें, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम लोग बात करेंगे मृदा अपरदन और उसके संरक्षण के बारे में और मृदा अपरदन प्रक्रियाओं का क्रमिक अनुक्रम उसके बारे में देखेंगे, मृदा संरक्षण को पढ़ेंगे और बात करेंगे इसके अलावा प्राकृतिक वनस्पति की। तो यहाँ तक हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये सीरीज़ आपको पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो के लिंक को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye.